नमस्कार दोस्तों मैं प्रदी बगत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल PK7P में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले NCRT क्लास 6 हिंदी का चप्टर 8 ऐसे ऐसे का क्वेशन अंसर को डिसकस करेंगे कब वीडियो नहीं देखे तो जाकर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकन को दबा ले ताकि आगया नहीं वीडियो का भी लूप तो उठाते रहें पहला क्वेशन है सड़क के किनारे एक सुंदर फ्लैट में बैठा का द्रिश्य उसका एक दर्वाजा सड़क वाले बरामदे में खुलत बरामदे में रंग भी रंग फूल की क्यारिया रखी क्यारिया मतलब टब रखें अंदर बैठाक में दिवारों पर हलकी पीला रंग लगा है ऐसे तरफ सोफा सेट दूसरी तरफ टीवी रखा हुगा है तीवी के पास ही में एक छोटी सी मेच पर गुलावी कपड़ा नहीं जा पा रहा था ना जाने उसे क्या बीमारी हो गई यह सोचकर मोहन की मा घवरा रही थी तिसरा कोशन है ऐसे ऐसे कौन से बहाने होते हैं जिन्हें मास्टर जी एक ही बार में सुनकर समझ जाते हैं कुछ ऐसे बहानों के बार में लिखो जो आप भी और मैं भी अपने बच्पन के समय ऐसे ऐसे ही बहाने अपने सर लोग के सामने या टीचर लोग के सामने किया करते थे याद करना बहुत मज़ाएगा देखिए क्या क्या बहाने हम लोग अपने टीचर लोग के सामने करते थे पहला है पेट में दर्द सर पेट में बहुत दर्द सीर में जूड मत बोलना अगला कोश्य ने मान लो तुम मोहन की तवियत पूछ नहीं आते हो तुम अपने और मोहन के बीच की बातचीत को सनवात के रूप में लिखो सनवात का मतलब बता है यानी डायलग दोनों के बीच में क्या भातचीत हो रहा उसको लिखना है मैं मोहन कैसे हो मोहन ठीक नहीं कुस दिनों से पेट में बहुत दर्द मैं डॉक्टर को दिखाया तुमने कोई दवाई लिया या नहीं मोहन कता है हाँ परन्तु कोई कारण पता नहीं चल रहा और हूं ओके यहां पर बाय नहीं लिखाया मैं बता दिया हूं नेक्स्ट कोईशन नाटक सब्द आम जिंदिगी में कब-कब इस्तिमाल किया जाता है जब कोई दिखावा कर रहा हो या कोई बहाना बनाता हो जैसे तुमनों बोलते हैं ने अपना फ्रेंड में अरे नाटक मत क शंत्रा नहीं खाया मोहन ने क्या खया मोहन केला और शंत्रा खाओ उप्युक्त वाक्यों में सब पहला वाक्या एक आंकी से लिया गया बाकी तीन वाक्या दिखने से पहले वाक्या से मिलते जुलते हैं पर उनके अर्थ अलग अलग है पहला वाक्या किसी कारिया या बात ह के बारे में बताता है इसे वीधिवाचक वाक्य काते हैं दूसरा वाक्य रूथ ने कपड़े अलमारी में रखे नहीं मना करना पूछना आदेश देना उत्तर अम देखते उत्तर में क्या हो देखो बीधी वाचक वाक्या में हम लोग लिखेंगे रूथ ने कपड़े अलमारी में रखे निशेद वाचक में रूथ ने कपड़े अलमारी में नहीं र लगी हमारी वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बता है वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड सब को भी सेयर कीजिए मैं प्रदिभगत मिलता हूं आप लोगों से एक नए वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब हम देमाता